जै जिवदानी, ब्यूटे विद ऐस्टोलोजी की फाउंडर मैं कामी निकना आप सभी समझदार सुरोताओं के साथ एक बार फैर एक चर्चा का विशा लेकर हाजिर हूँ सूर्य अनुरादा नक्षतर में प्रवेश कर रहे हैं तेज के स्वामी, प्रकाश के स्वामी, कमिनिकेशन के स्वामी आपके शरीर में हडीस कल, दांत, आंके स्पाइन आपकी आत्मा, आपके पिता के स्वामी, आपके होदे के स्वामी स्वाभीमान, अभीमान, गुरूर घमंड के स्वामी, सूर्य अब शानी के नक्षतर अनुराधा में प्रवेश कर रहे हैं चलिए मैं चर्चा को आगे बढ़ाओं इस सबसे पहले आप सबसे नमर विननती कर दूँ कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये यूटूब चैनल यूटूब स्लाइश ब्यूटिफिध एस्टोलोजी जब आप सबस्क्राइब करेंगे तो पॉप अप होकर उपर बैल बुटन आएगा और उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुँचती रहेंगी मैं जो राशिपल बताती हूँ वो लगने के अनुसार है और जिन लोगों को कंसल्टनसी चाहिए उन लोगों के लिए मैंने वाटसप नंबर दिया हुआ है तो चलिए हम जाते हैं कि सूर्य उननिस नंबर दो हजार बाईस को अनुग्वाधा नक्षतर में प्रवेश करना है शनी के नक्षतर और वृष्चिक राशी में रहते हुए ये नक्षतर वृष्चिक राशी में तीन डिगरी से लेकर सोला डिगरी तक फैला हुआ होता है वहीं पर सूर्य 2 डिसमबर को जैष्ठा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे और ये जो स्पैन है पूरा 12 दिन का 19 नंबर से लेके 2 डिसमबर 12 दिन के लिए 12 या 13 दिन के लिए सूर्य जो है ये अनुराधा नक्षत्र में रहेंगे यानि कि शनी के नक्षत्र में रहेंगे अब हम अनुराधा नक्षत्र का चिन जानते हैं कमल बना हुआ है अपस में और कमल जो है वो कीचड में पैदा होता है इसाब जानते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि अपनी भावनाओं का कीचड किसी इंसान के ओपर इतना हावी हो जाता है कि उसमें छट पटा कर जब वो उसमें से बाहर निकलता है तो उसको सफलता मिलती है ऐसे में अनुराधा नक्षत्र इसी सफलता को दर्शाता है याद रखें कि अनुराधा प्रभाव है अनुराधा नक्षत्र पे अब हम ये भी जान लें कि बारह आदित्य देवता में से मित्र नामक देवता जो दयाभाव के स्वामी होते हैं वो देवता हैं अनुराधा नक्षत्र के तो चलिए हम जानते हैं कि सूर्य अनुराधा नक्षत्र में जा के क्या धान होते हैं दंडप्रिय शासक्रिय और सूर्य भी इसी तरीके की क्वालिटी रखते हैं तो वहराक सा योग निर्बान तो होता है लेकिन आपस में शत्रू होने के कारण कुछ परिशानिया भी होती हैं तो चलिए जानेंगे हम मेश सेले के मीन राशी पर सूर्य के अनुराधा नक्षतर में प्रविश करने का प्रभाव मीश राशी के लिए पंचम भाव के सौमी सूर्य जाकर बैठे हैं अश्टम भाव में और अश्टम भाव में अनुराधा नक्षतर के साथ जबाएंगे हड़ीयों से रिलेटेट परिशानिया दांता के स्पाइन स्कल इन सब चीजों से रिलेटेट परिशानिया कोई सरकारी दरबारी कामों में आपने कुछ इन्वेस्ट किया तो अपने पैसे निकालने की जद् आपके लिए सबसे अच्छा उपाय है कि आप सूर्य की रोशनी में बैठें गायतरी के जाब करें महामृतुंजय करें अपने विवाहित जीवन के साथी के साथ जगड़ा लडाई ना करें और अगर आपको किसी प्रकार से वैराग होता है तो वह एक अच्छी स्थिती है मेडिटेशन कीजिए फायता होगा विवाहित जीवन के साथी के साथ आपको अनबन नहीं करनी है इसी तरह विरसाइक पार्टनर के साथ भी अनबन नहीं करनी है याद रहें सब तमभाव में सूर्य वैसे नीच के हो जाते हैं और इन दिनों शुक्रसाथ में हैं और साथ स ये भी समझ लें कि मंगल की दृष्टी भी है सूर्य पर तो मंगल के दृष्टी के साथ मंगल के घर में बैठे सूर्य अपने मित्र के घर हैं इसलिए काफी कुछ समल जाती हैं बातें और अनुराधा नक्षतर में रहते हुए भी अपनी बात मनवाने में सूर्य पीछे नहीं हटेंगे थोड़ा सा डॉमिनिशन करेंगे आप अपने साथी पर जिससे बचना है आपको और अपने विपसाइक पाटनर के साथ अच्छे संबंद बना के रखने हैं मित्थुन राशी आपके लिए तबियत को समालना पेट से गैस्ट्रिक ट्रॉबल्स या चक्कराना सिर में या सिर दर्द इस परकार से कोई आपको परिशानी होती है तो रेस्ट कीजे सबसे बेस्ट है सूरी की रोशनी में बैठें और महामृतुन जयके जाब करें साथ साथ जैसे ही अनुराधा नक्षतर का प्रभाव चार पांच घंटे के लिए तिवर होगा थवाप आराम कीजे उसके बाद आपको काम पे लगने की एंजॉयमेंट की भी जरूरत है याद रखें शर्ष्ट भाव में सूर्य खराब नहीं होता और मंगल की उस परद्रिश्टी है इसलिए कुछ बुरा होने नहीं जा रहा है करकराशी सूर्य पंचम भाव में बैठे दृतिय भाव के स्वामी मानसिक उद्वेग और अपने परिवार के साथ कलहकलेश या अपने बच्चों के साथ कलहकलेश नहीं करना है याद रहें सरकारी दरबारी काम फटा फट बनाने है महामृतुंचे के जाब करने है सूर्य की रोशनी में बैठना है वैसे बुद्धी पर प्रकाश है इसलिए जादातर यही देखा जाएगा कि आपके डिसिजन्स गलत नहीं होंगे फिर भी अपने किसी भी प्रकार के डिसिजन्स या मित्र वर्ग से साहता लेते समय किसी गलत व्यक्ती से साहता मत लीजेगा और अपने डिसिजन्स सही तरीके से लीजेगा सिंगराशी आपके लगनेश है सूर्य और जाकर बैठ गए चतुरत भाव में हाट से रिलेटेट संबंदित परिशानिया आपको परिशान न करें इसका ध्यान रखें अपने घर परिवार में एकलहकलेश न करें और वाहन धीमे से चलाएं मा की तवित का ध्यान रखें लेकिन अगर कोई प्रॉपर्टी से related बात चल रही है government related body में या कोई जमीन जायदात खरीदने की बात है तो समहल के सौदे कीजे अगले महिने आपके सौदे हो जाएंगे कन्या राशी आपके लिए 12 भाव के सामी है सूर्या, खर्च के घर के, प्रेम संबंदों के घर के और साथ-साथ विदेश related कामों के घर के और जाके तरिती अभाव में जब बैठेंगे तो आपके कोई भी उत्सा हमें कमी तो नहीं आएगी लेकिन अगर lazyness आए और जरासा भी low feel हो तो आपको सूर्या की रोशनी में बैठना है मा मृतुंचे के जाब करने है और अपनी दवाईयां अगरा लेकर यात्रा में साथ जाएं खाने पीने का भी ध्यान रखें विशेशता मंगल की दृष्टी के कारण आपका उत्सा बना रहेगा तुला राशी लाभाव के सौमी सूर्य धन भाव में बैठे कितनी अच्छी बात है धन अनेको प्रकार से आएगा मंगल की दृष्टी भी है सपोर्ट मिलेगा परिवार का फिर भी छोटी मूटी बातों को दिल पे लगाना कलहकलेश करना जगड़े पसाद बोल बोल के करना डॉमिनेशन करना ठीक नहीं अपने पैसों को समाल लीजे और अपने पैसों का पुरा उपयोग मत कीजे संचित धन को बिलकुल मत निका लिए और जहां तक हो सके बोलने चालने के काम काज में अगर पैसे कमाते हैं तो थोड़ा सा 15 दिन रुक जाईए उसके बाद सब ठीक होगा विश्चिक राशी विश्चिक राशी के लिए आपके लगनों में बैट गए आपके दर्शम भाव के स्वामी क्या ही मज़ा है कि कई सारे काम सूज रहे हैं प्रकाश पढ़ गया है परसनालीटी पर सोच रहे हैं के जल्दी जल्दी बना लूं सारे काम सोच रहे हैं के गौर्मेंटल बॉडी से रिलेटेड काम बना लूं और बीच में हाया ट्राफिक हवालदार आपको अनुराधानक्षितर से परेशानी और इन बातों को लेकर आपके दिमाग पे स्ट्रेस नहों इसलिए आप मेडिटेशन करें सूर्य की रोशनी में बैठें गायत्री के जब करें और महामृतुंजे के जब भी कर सकते हैं आपको हिदायत दी जाती है कि आप अपने परसनालीटी में कोई कमी पाएं तवियत से रिलेटेट कोई परिशानी हो तो डॉक्टर इसला ने लेकिन फिर भी काफी चीजे संबली हुई हैं मंगल की दृष्टी के कारण धनुराशी धनुराशी के लिए आपके भागेश हैं सूर्य और द्वादश में जाके बैठे तो जितने ओफर्स आ रहे थे उनमें वित्तना आए जबरदस्ती के खर्चे प्रेम संबन्दों में बिगाड़ चोटी चोटी बातों को लेकर जगड़े इन सब बातों से अगर आपको बचना है तो सूर्य देव को जल चड़ाएं गाहित्री के जाप करें खर्चों पर गंट्रोल रखें और ये समय है थोड़ी थोड़ी बीच में कभी दो-चार गंटे प्राब्लम हुई तो हुई हमेशा नहीं रहेगी क्योंके मंगल की दृष्टी है आपके रिष्चिक राशी पर और आप सबी स्थित्यों में समालते रहेंगे सिर्फ खर्चों की अधित्ता से बचें आप मकर राशी आपके लिए अश्टम भाव के सौमी हैं सूर्य आपके तबियत के सौमी आपके आयू के सौमी पार्टनर्शिप के स्वामी और लाब में बैठे हैं और आपके लगनेश के नक्षत्र नुराधा से गुजरते हैं ऐसे में आपको अपनी तब्यत समानना आपके कई सारे काम जिसमें आपके सरकारी दर्बारी काम है उन पर कंट्रोल रखना कोई भी केस और विवाद में न उलजना और आपके ताया चाचा पिता से अच्छे सम्मद रखना आपका पहला काम होगा इसके अलावा आपको जो ओफर्स आ रहे हैं पैसे आ रहे हैं उनको आने दीजिए मना मत करिए चोटा पैसा बड़ा पैसा सब स्विकार कीजे कुम्भ राशी आपके लिए आपके सब तमेश हैं जो आपके दश्शंभाव में जाकर बैठे हैं आपके विवाहिजीवन आपके वेबसाइट पार्टनर से सपोर्ट आपके कई सारे ऐसे काम जिसमें सरकारी दर्वारी काम थे वो फिर भी सपोर्ट से और माता पक्षक के सपोर्ट से और आपके छोटे भाई बैनों के सपोर्ट से होते रहेंगे पिता के सपोर्ट से लेकिन आपको अपनी पिता की तवियत का समालना थोड़ा सा ही है थोड़ा बौदर होंगे आपके समय जाएगा और थोड़ा आपको काम के स्थल पर जगड़े बाजी नहीं करनी है किसी भी गवर्मेंटल बौडी के साथ उलजना नहीं आपको अपने समझदारी से अपने बोलचाल की भाषा ठीक रखके काम दीजे नोकरी पेशा लोगों के भागे भाओं में जाकर बैठे हैं और आपके लाभेश के नक्षत्र में हैं तो कुछ काम तो ऐसे आएंगे जिससे लाभ होगा पैसे भी आने की बात तो होगी लेकिन परिशानी भाग दोड़ बहुत ज़ादा महनात बहुत ज़ादा अपने आप में जूजना हो जाएग अलाकि सफलता मिलेगी आपको लेकिन तवेद समालियेगा यातरा में जाते हुए खाना पीना और दवाईयां वगरा साथ लेकर चाहिएगा अपने पिता समान लोग और पिता की तवेद का ध्यान रखियेगा और साथ में अपने जो कारिये होड़ हैं उन में जितना हो सके अपना गुरूर, सौबीमान, गमंड बीच में मत लाईयेगा आपके काम होते नजर आते हैं मुझे मैं कामीनी खना बता रहे ही थी सूरे के अनुराधान अक्षत्र में जाने का प्रभाव फिर मिलूंगी किसी अन्य चर्चा के साथ तब तक के लिए आग्या दीजे धन्य बाद और नमस्कार, गॉड ब्लेस यू, ठेक केर एंड कुट पाइए